हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म bscbiowallah में। स्टूडेंट, आज इस लेक्चर में मैं आपको fumitories and masticatories के बारे में बताऊंगा कि fumitories क्या होता है और masticatories क्या होता है। ठीक, जो आपके bsc4thsemester के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। ठीक, यानी कि fumitories और masticatories जो आपके bsc4thsemester के सेकेंड यूनिट में दिया गया है। ठीक, तो प्रीवियस क्लास में मैंने आपको टिम्बर यील्डिंग प्लांट के बारे में बताया, जिसमें मैंने आपको टिम्बर के बारे में बताया, यानी कि वुड क्या होता है, और डिफरेंट यानी कि लगभग मैंने आपको फाइव ऐसे प्लांट के बारे में बताया जिनसे हमें टिम्बर प्राप्त होता है, यानी कि इमारती लकड़ियों के बारे में बताया। आज इस लेक्चर में हम आपको fumitories के बारे में बताएंगे और masticatories के बारे में बताएंगे। तो पहले बात करते हैं fumitories की कि fumitories क्या होता है, और फिर हम बात करेंगे masticatories की। ठीक, तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा यूट्यूब चैनल को, ताकि आपको डेली की डेली नोटिफिकेशन मिलते रहे, और अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करिएगा। ठीक, चलिए समझते हैं fumitories क्या होता है। ठीक, देखिए, ऐसे सब्सटेंस, ऐसे सब्सटेंस जिसका उपयोग हम लोग स्मोकिंग के रूप में करते हैं उसको fumitories बोला जाता है। ठीक, यानी कि ऐसे पदार्थ, ऐसे सब्सटेंस जिसको किस के उप, जिसको स्मोकिंग के रूप में यूज किया जाता है। स्मोकिंग का मतलब पीने के रूप में उपयोग करते हैं, जैसे तंबाकू, ठीक, गांजा, चरस। तो ये जो आपका गांजा, तंबाकू, चरस, टोबैको है, ठीक, ये क्या है, एक fumitories है। ठीक, इसका उपयोग हम लोग स्मोकिंग के रूप में करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको टोबैको के बारे में बताता हूँ, टोबैको स्मोकिंग के रूप में कैसे उपयोग किया जाता है। ठीक, तो आप लोग देखोगे जो सिगरेट आता है, ठीक, जो सिगरेट आते हैं, सिगरेट, ठीक, जिसके अंदर एक, जिसके बाहर एक वाइट कलर की पेपर की कवरिंग होती है और उसके अंदर क्या होता है, टोबैको, टोबैको फील किया हुआ होता है, भरा रहता है। ठीक, तो वो किसके रूप में उपयोग किया गया, स्मोकिंग के रूप में, पीने के रूप में, स्मोकिंग के रूप में उपयोग किया गया। तब वो क्या है, एक प्रकार का fumitories है। ठीक, उसी प्रकार जो गांजा आता है, गांजा भी एक प्रकार का क्या है, एक प्रकार का fumitories है, जिसका उपयोग लोग पीने में करते हैं, स्मोकिंग के रूप में करते हैं। ठीक, उसी प्रकार चरस, अब ये जो fumitories प्लांट है, फ्यूमिटोरी सब्सटेंस है, ये लोग आखिर क्यों इसको टेक करते हैं, लेते हैं, ठीक। तो प्रोवाइडिंग प्लीजर, आनंद के लिए, ठीक। लोग सिगरेट, गांजा, चरस क्यों स्मोकिंग करते हैं? तो उनसे क्या होता है, उनको आनंद मिलता है। आनंद मिलता है कहने का मतलब उनसे उनको आनंद मिलता है, खुशी होती है, ठीक। और उससे से क्या होता है, उसके पीने से उनकी बॉडी स्टिमुलेट हो जाती है, ठीक। उनकी बॉडी स्टिमुलेट हो जाती है और उनको फ्रेशनेस फील होता है, ताजगी महसूस होती है, इसीलिए वो लोग स्मोकिंग करते हैं, ठीक। तो उससे क्या होता है, स्मोकिंग करने से प्लीज़र मिलता है, आनंद की अनुभूति होती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, fumitories या फिर फ्यूमिगेटरीज का नाम देती हैं। तो आपको शायद एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा fumitories क्या होता है, ठीक। ऐसे सब्सटेंस जिसका उपयोग लोग किसके रूप में करते हैं, स्मोकिंग के रूप में, जैसे टोबैको का, गांजा का, चरस का, ठीक। जो टोबैको होता है लोग उसमें यानी कि सिगरेट और गांजे के साथ यूज करते हैं, ठीक उसी प्रकार चरस होता है। तो ये किसके लिए होता है, प्लेजरिंग के लिए होता है, जिसको हम लोग fumitories बोलते हैं। सेकेंड पॉइंट आता है आपका, मेस्टिकेटरीज क्या होती है। मेस्टिकेटरीज का मतलब क्या है उसको समझते हैं। तो मेस्टिकेटरीज का मतलब वो ये होता है कि ऐसे सब्सटेंस, ऐसे सब्सटेंस जिसका उपयोग हम लोग चीविंग के रूप में करते हैं। चीविंग का मतलब क्या होता है, चबाना, ठीक, चबाते हैं, ठीक। स्मोकिंग का मतलब लोग पी लेते हैं उसको, ठीक, जैसे सिगरेट वगैरह लोग पी लेते हैं, ठीक उसी प्रकार ऐसे सब्सटेंस जिसको लोग चीविंग के रूप में चबाते हैं, ठीक, जैसे एरिका नट। एरिका नट का मतलब सुपारी, जो सुपारी होता है वो लोग उसको क्या करते हैं, चबाते हैं, ठीक, उसको लोग क्या करते हैं, च्यूइंग करते हैं, चबाते हैं, ठीक। उसी प्रकार बीटल यानी कि पान, पान को लोग क्या करते हैं, चबाते हैं। क्यों चबाते हैं, क्योंकि उनसे, उससे उनको प्लीज़र मिलता है, आनंद मिलता है, ठीक, इसीलिए वो उसको चबाते हैं, ठीक। अब एरिका नट में डिफरेंट टाइप के क्या बनाए जा रहे हैं, डिफरेंट टाइप के, डिफरेंट टाइप के जो है कि धूम्रपान बनाए जा रहे हैं, ठीक, डिफरेंट टाइप के धूम्रपान बना रहे हैं एरिका नट से, सुपारी से। बीटल पान का उपयोग यानी कि बीटल पान के साथ भी सुपारी का लोग उपयोग करते हैं। पान भी चबाते हैं लोग किसके साथ, यानी कि एरिका नट के साथ, पान और एरिका नट जो होता है, सुपारी होता है, लोग उसको वैसे भी विदाउट एनी सब्सटेंस का भी चबाते हैं, ठीक। तो ये जो ऐसे सब्सटेंस जिसको लोग चबाने के रूप में यूज, यूज करते हैं उसको क्या बोलते हैं, मेस्टिकेटरीज। इसमें क्या क्या आता है आपका, एरिका नट और बीटल पान। इसको क्यों चबाते हैं, क्योंकि इनको इस प्रकार से एक प्लीजर मिलता है, आनंद मिलता है, ठीक। अब इसमें मैंने बताया कि डिफरेंट टाइप के सब्सटेंस आते हैं एरिका नट में, जैसे दोहरा, ठीक, डिफरेंट टाइप के क्या बोलते हैं, डिफरेंट कंपनियां हैं जो डिफरेंट टाइप के क्या बनाती हैं, सुपारी बनाती है, जैसे आपका रजनीगंधा, ठीक, विमल। ये जो डिफरेंट टाइप के क्या है, डिफरेंट टाइप के धूम्रपान है, ये किससे बनाई जा रही है, एरिका नट से, ठीक। तो ऐसे प्लांट, ऐसे प्लांट जिनसे हमको क्या प्राप्त हो, जिनसे हमको च्यूइंग सब्सटेंस प्राप्त हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मेस्टिकेटरीज प्लांट बोलते हैं। और ऐसे प्लांट जिनसे हमको स्मोकिंग सब्सटेंस प्राप्त होता है उसको हम लोग fumitories प्लांट बोलते हैं, ठीक। पहले तो मैंने आपको ये कॉन्सेप्ट बताया कि fumitories क्या होता है। तो fumitories वो है जिनसे क्या होता है कि स्मोकिंग जैसे सब्सटेंस प्राप्त होते हैं, ठीक। स्मोकिंग जैसे सब्सटेंस जैसे टोबैको, चरस, इसकी ये सब क्या है, fumitories है। और ऐसे प्लांट जिनसे ये सब सब्सटेंस प्राप्त किए जाते हैं उसको fumitories प्लांट कहते हैं। और ऐसे प्लांट जिनसे च्यूइंग सब्सटेंस, च्यूइंग सब्सटेंस प्राप्त होते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं मेस्टिकेटरीज प्लांट। मेस्टिकेटरीज प्लांट में आपको, आपको हम क्या-क्या बताएंगे वो समझ लीजिए। fumitories में क्या-क्या आपको बताया जाएगा। तो fumitories में आपको सबसे पहले टोबैको के बारे में बताया जाएगा, ठीक, गांजा, ठीक, चरस और गांजा चरस के बारे में बताया जाएगा, ठीक। उसके बाद आपको मेस्टिकेटरीज में बीटल पान और एरिका नट के बारे में बताया जाएगा कि एरिका नट क्या होता है, बीटल पान क्या है, इसका बॉटनिकल नेम क्या है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, इसका, इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या होती है, ठीक, इसके प्रोसेस को बताया जाएगा, सारी चीज़ें बताई जाएगी। तो आपको ये दो कॉन्सेप्ट शायद क्लियर हो गए होंगे, fumitories क्या होता है और मेस्टिकेटरीज क्या होता है, ठीक। अब अगले लेक्चर में मैं आपको fumitories प्लांट के बारे में बताएंगे कि fumitories में यानी कि टोबैको प्लांट के बारे में बताया जाएगा, टोबैको प्लांट से किस प्रकार से क्या प्राप्त होता है, तंबाकू, ठीक। तो fumitories में आपको टोबैको प्लांट के बारे में बताया जाएगा एज वेल एज, और उसके साथ ही साथ आपको उसके नेक्स्ट लेक्चर में किसके बारे में बताया जाएगा, तो उसके नेक्स्ट लेक्चर में आपको जो कि डिफरेंट टाइप के डिफरेंट टाइप के इंडियन हेम्प के बारे में बताया जाएगा, यानी कि भांग, गांजा और चरस के बारे में बताया जाएगा। ठीक, जिस प्रकार से आपका fumitories प्लांट कवर हो जाएगा। फिर आपको किसके बारे में बताया जाएगा, फिर आपको मिस्टिकेटरीज के बारे में बताया जाएगा कि मिस्टिकेटरीज क्या होते हैं। ठीक, और मिस्टिकेटरीज के कुछ कुछ प्लांट के बारे में, जैसे एरिका नट, बीटल, जेफी बीटल नट या फिर जिसको हम लोग सुपारी कहते हैं उसके बारे में बताया जाएगा। फिर बीटल पान के बारे में बताया जाएगा। जिस प्रकार से आपका मेस्टिकेटरीज और मेस्टिकेटरीज और fumitories टॉपिक कवर हो जाएगा। फिर उसके नेक्स्ट लेक्चर में आपको क्या बताया जाएगा, उसके नेक्स्ट लेक्चर में आपको रबर के बारे में बताया जाएगा कि रबर किन क्या होता है, किन किन प्लांटों से रबर ऑब्टेन किया जाता है। ठीक, तो आज हम आपको fumitories और मिस्टिकेटरीज के बारे में बताएं। जो हमारा अगला लेक्चर होगा, अगले लेक्चर में मैं आपको टोबैको के प्लांट के बारे में बताऊंगा कि टोबैको का प्लांट यानी कि तंबाकू का प्लांट क्या होता है, फैमिली क्या है, बॉटनिकल नेम क्या है, सारे चीज़ें वहाँ पे बताई जाएंगी। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, अगले लेक्चर में टोबैको प्लांट के साथ। और साथ ही साथ अगर आपकी कोई डाउट, कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरीज है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ठीक, मिलते हैं अगले लेक्चर में टोबैको प्लांट के साथ।